नमस्कार। तो गाइस एक मैं बात बताने जा रहा हूं जो कि आप लोग देखे होंगे कि पलटू राम ने फिर पलटी मार दिया। जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें कि पलटू राम ने फिर पलटी मार दिया और मतलब ये सोच के पलटी मार दिए होंगे ताकि BJP में जाने के बाद उनका सरकार फिर से बन जाएगा और फिर सरकार जब बन जाएगा तो फिर इधर ये गठबंधन कर लेंगे। तो क्या लगता है आप लोगों को कि मतलब ऐसा होगा? और मनीष मनीष भैया ये बोल रहे हैं कि जिसको आप लोग पलटू राम बोल रहे हैं वो दरअसल पलटू राम है ही नहीं, पलटू राम तो कोई दूसरा है जो कि पलट जा रहा है वो और नाम बदनाम कर रहा है नीतीश जी का। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि असल में पलटू राम है कौन और ये पलटू राम बार बार पलट क्यों जाता है? क्या इन लोगों का साजिश है, क्या राजनीति है कि मतलब इधर से उधर पलट जा रहे हैं और फिर इधर जाके सट जा रहे हैं? मतलब क्या नीतीश जी ये चाहते हैं कि फिर BJP में हम लोग हम चले जाएं और जाके फिर सरकार अपना बना के फिर इधर गठबंधन कर लेंगे? तो क्या ये सोची सोची बुझी ये राजनीति है कि क्या है? आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और कहा यह भी जा रहा है कि जब समझिए ये तेजस्वी यादव नौकरी बांट रहे थे, नौकरी का घोषणा पत्र दे रहे थे, तब ये नीतीश जी का मतलब ये लगा कि मतलब अभी तो सरकार है, मतलब अभी तो पूरे पावर में है भी नहीं, फिर भी इतना रोजगार दे रहे हैं, इनका नाम हो रहा है। ने घोषणा पत्र का ऐलान किया, जब नौकरी देने का ऐलान किया, तब नीतीश जी को ये लगा कि अब हमारा नैया जो है डूब जाएगा और तेजस्वी यादव को लोग वोट देंगे और तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन जाएंगे, तो हम तो फिर हार जाएंगे, मेरा तो कोई मोल ही नहीं है, मेरा तो कोई रोल ही नहीं होगा। तो इसी लालच में आके nitish kumar ने क्या किए हैं कि ये BJP में चले गए हैं, ऐसा लोगों का कहना है। लोग तो मतलब तरह तरह की बात बोल रहे हैं, बहुत सारा बात बोल रहे हैं। तो आप लोग बताइएगा कि क्या सच्चाई है और क्या गलत है। BJP में आखिर इनका जाने का मकसद क्या है, आखिर गए तो गए कैसे और क्यों गए? और गठबंधन में रह के इन्होंने बहुत बड़ा बड़ा बात किया, मतलब बोले थे कि BJP वाले हमको काम नहीं करने देते थे, कि BJP वाले हमको काम नहीं करने दिया जाता था हमको, ताकि हम कोई काम कर सके, इसीलिए हमने BJP से हट के अपना गठबंधन कर लिया। तो क्या नीतीश नीतीश जी को मतलब किसी बात का डर है या फिर कोई किसी चीज़ का प्रेशर है?
तभी तब बार बार इधर उधर पार्टी अपना बदलते हैं। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि क्या रीजन है, आखिर क्या हकीकत है कि ऐसे पलटूराम पलट जा रहे हैं। लेकिन मनीष भैया का कहना है कि पलटूराम तो पलटू चाचा वो है ही नहीं, कोई दूसरा पलट जा रहा है, यानी कि तेज यानी कि तेजस्वी यादव पलटूराम है। यानी मनीष भैया का कहना यही है कि तेजस्वी यादव पलटूराम है और पलटू राम नाम दे दिया जा रहा है नीतीश चाचा को। तो मतलब ये सरासर इनका ये कहना है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि आखिर में असल में पलटूराम है कौन और अब की बार अब अब की बार किसका मतलब सरकार बनेगा, कौन मुख्यमंत्री बनेगा बिहार का। आप लोग अभी का टारगेट बहुत ज़्यादा है, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि अभी आ, मतलब 2024 में आखिर मुख्यमंत्री का आ, मतलब कौन ऐसा वो नसीब वाला व्यक्ति है जो मुख्यमंत्री का शपथ ग्रहण करेगा। तो आप लोग कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, टाटा बाय बाय, जय हिंद।